नमस्कार दोस्तों अब सुबह सुबह चल रहे हैं खेत में बबलु भाई बच्चों को छोड़ का आ गए हैं बच्चे का कर अन्जी के तो उंगली जो कन की उंगली होती है पैर की उसमें थोड़ी चोट लगी थी तो इसलिए उसे तो बानना मिल रहा है वह तो आराम कर रहा है कि दिन से अन्जीगा ही जारी है विचारी अकेली तो देखें जी मोट सके रेड़ी खड़ी है हमारी चलने के लिए बुलू भाई रेड़ी हैं खेत में चलने के लिए पापाजी अकबार पढ़ रहे हैं पापजी नमस्ते दोस्तों पापा नाब सुबह सुबह अकबार ठीक है यह बिल्कुल बहुत सारी चीज़े रहती है एक जगई बिल्कुल हो टच रहे हैं वो लगाता है उसकी किड्ने चलो जी देर आए दुरुस्ता इंटिंग टॉंग चिली बुली तो दुस्त चल रहे हैं पड़ा पड़ा चलो भी या उठालो जी पानी की ब अब अराम निकल जाएगा खेत में जाके जब गन्ने काटेंगी गन्ने छोलेंगी तो यह देखें यहां कालो मा को सुबह सुबह दूप लग रही है अब दोस्तों यह दीरे दीरे दूप इतनी तेज हो जाएगी कि मतलब हमें आप पल्ली टांग नहीं पड़ेगी जिस से यह इन के उपर जो धूप आती है वो थोड़ी सुलो हो जाए तो यह देखें जी चारवारा काटी दिया था राज आपने देखा था यह गोले बच गे थे जो मुरसे के लिपाये थे ताजे गोले काट दिये थे यह सुक्के बचा रखे हैं लाइट बंद कर देते हैं और जी फोड़ पर परदा लगी रहा है हांसे और यह देखें जी मजे ले रहा है मंगलू गईयां भी आनाम से बीठी है पंखा मुझे लग रहा है पूरी रज से ही चल रहा है थोड़ी देर के लिए बंद कर देते हैं क्योंकि दोस्तों यह जो हमारी गाये हैं यह बिलकुल कतई एक इनसान का मतलब कतई पस्वो के परती यह नहीं होना चाहिए कि इसे दूद ना पिलाया जाए यह इसके हिस्से का सारा ही नहीं चोड़ लिया जाए अपने इस्तेमाल में ले लिया जाए इनसान को इतनी इंसानियत रखनी रखनी है कि इसका जीवन है इसी की अच्छी तरह से तियार करा जाए कि इसे खरीदने वाले दसाद में तियार हों कि अगर यह कहीं दान में भी दिया जाए तो उन्हें भी यह ना लगा कि यह तो एसा मरचिला सा है यह तो एसा खुजलू सा है यह तो हाले तिनी खराब है तो मतलब ऐसा है कि अगर आप अच इसका पकड़ना पड़ता है तो अगर हम थोड़ा से यह सोच ले के जैसे हमारे वच्चे हमें प्रीये हैं उनके कुछ भी हो जाता है तो हमें घबराट होती है हमारा काम में मननी लगता हमें बुरा लगता है उसी तरह से थोड़ा सा इनके परती भी दया भाव और जो है थोड़ा सा मतलब अपना behavior जो अपना अपनी सोच है उसे बदलें क्योंकि इसके वजे से हमें दूद मिल रहा है आपना दे से हमें दूद भी मिलना सुरह होगे और गाय भी हमारी अच्छी होगी तो इस बच्चे की value घर में इतनी है जितनी हमारे बच्चों की है बच्चे भी बार बार इसे देखना आते हैं इसे छूने की कोशिस करते हैं लेकिन यह सैतान बहुत है कभी सूसू कर देता है कभी प कर देखना वार यह हम सोचा रही है कि बथिया के मुकाबले जो पहला था इससा वो बाद में आका मारने लगा था तो इसके जो गाये कर दो थोड़ा सा एग्रेशन में में रहते हैं तो इसका हमें लग रहा है कि अब तक जैसे दो बच्चे हुए काली बच्ची थी वो पहले जो ब्याने वाली थी वो बिग्डी थी और फिर बुधिया था बुधिया भी हमने एक भाही को दे दिया तो दोस्तों इसका हमें लग रहा है कि यह उनसे भी जादा जालिम रहेगा बहुत जाद है तो इसे यह तो पास भी नहीं आने देखता है देखो जी आरे आज तो आज तो सुंग रहा है मेरा हाथ महसूस कर रहा दोस्तों यह ना होने के तीसरे चोत्ते दिन से ही चारा खाने लगा था लेकिन दूद पीने के बाद इसे पता लगा कि यार मज़ा तो दूद में है चारे में नहीं है तो इसे ने फिर चारा खाना बंद कर दिया इस न उल्अही काम करे सारे कि चारा नहीं खळा पहले चारा खना सुरू कर दिया दूधी नहीं पूरा था फिर जब दूध पिना शुरू कर द Mario क्योंगा कुछ दिन तो सब्सक्राइब उप्सक्राइब से उठांब पी गफ यह देखें ने पानी दे दिया ददवाही मार दी देखो जी पैट्रो टैट का गन्ना कितना बढ़ी आवकर घास होगी डाउन अब दोस्तों इतने हम गन्ने खतम करका आएंगे इतने इसकी पत्ति घास डाउन हो जाएगी बहुत जाद है ताव जी वाल अभी छूल गया तह अब क्या करते हैं दोस्तों अपने महां सामने उदर से गोंगे पहुंचने देखो जी यह इतना खेत का तो इसमें जलक मार गी और अब यहां से थोड़े गन्ने पाटके पिछे वाला खेत उठाएंगे अपना बहुत भड़ी आ राजी अब यह इधर जो है दो तीन दिन म करते हैं और हमारे हाँ और यह देक्तों हमारे हाँ जो सबसागे तक अब गया था सब कह रहे हैं नो फरवरी का था जी देखो यह भी हो गया और जबकि सूपके पाणी आया सूपके बीच था इसका बहुत कारण तो इस गेहों को टिंकुबाई वाले को पानी यह कमाए तो पूरा बड़ा बड़ा हो जाएगा मती कर देंगा पहली डोज भी लगाएंगे इसमें पानी फाइनल होई गया था अब आना नहीं है पानी पानी यह देखें जी दर भी बभलुवाही ने गास की दवाई कर दी एक खेती में बड़े शांदार इसके रिजल्ट मिलने की उम् कि सबरा और अजी बबलु के घ्या तोड़ है यह रहा जाता जी इसमें अभी होनी पाई प्रोग्राम अभी हमारा गन्ना चिलाई कई है अब सल रहे हैं जी फटापट यह देखें जी हां यह दोस्तों नील गाएं लगी थी सारे पोई खागी थी दो तिन दिन में फिर वेस्ट जर्नी टू इस्ट एंड सौथ रोज जलक मारी यह देखो वीडियो में जय माता दी यह देखो जी डेली क्योंकि दोस्तों अगर हमारे खेत में 226 वराइटी हुए होती ना अब तक जो बिलकुल है बदामी हो जाता कि 226 बहुत जल्दी पकता है तो अब जो है चा और इसमें जो है तीन-चार ओर मिला देंगा के लिए साल तो फिर हमारा यह सत्वाचटा हो जाएगा तो दोस्तों उसका बेनेफिट मिलेगा क्योंकि जब बड़े बुजूर्ग बताते हैं तो उसका कहीं नहीं फायदा देखो रहता ही है इन चीज्जों का और यह देख इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है इसा समझें तो बुबल भाई मुझे ही उतारों में ही उतारों सामने आप मोटसा के लिए उधर कर देना चकरोड़ता हटा के और उधर मनमीन भाई भी लगा हुआ है अपने खेते में डोज लगा रहा है तो दोस्तों पहुंचते हैं अंदर फटाफट दोस्तों छोल में कोई नहीं है यह थोड़े से गन्ने कटे पड़े हैं तो यह थोड़े से गन्ने काटका कहां चले गए अब इनका देखना पड़ेगा कि यह सुबह सुबह कहां गाया है सारे दोस्तों हमें इनका डरी रहता है पता नहीं किस के हां चले हैं तो इनके डिल्ला रुख होने की वज़े से ही हमारा गन्ना अभी तक रह रहा है नहीं तो और किसाणों की तरह हमारा गन्ना भी टाइम से जाता है ऐसी बात नहीं है और देखें जी गहूं तो यह जो है लेट पकने वाली वराइटी है तो अभी कोई जादेश में जलक है नहीं अभी तो इनने टाइम लगे का मुझे लगा सबसे लेटी ना कटें क्योंकि 226 डबलूपी चेटर बोने की यही वज़ा रहती है कि वह सबसे जल्दी पकते हैं सब जल्दी कटते हैं तो यह देखें जी गरना देखो है दोरे पर पूरा उग गया है यहां से देखें दो दो दोस्तों यह एक तरह का रिंग पीटी है वाकी यह देखें नी लगाये ने कितना बारी नुक्सान कर रखा है तो इन्हें रोकने के लिए चलते हुए हैं माला लगा के चलेंगे 2-2-2-2 दो माने चाहने यहां से खूड कैसे खूड लग गया है कि यह देखने और खूडपे वाली आनी थी आई नहीं आज उन्हें से जो है एक जो मेन खेकदार नहीं है उन्होंने जाड उखडवा रखे आपनी तो आज का ट्रीटमेंट हो रहे हैं उनका आज दवाई लेके लेटी हुई है तो द से वापी छोल में लोटते हैं उनका पूछ आता नहीं है पता है कहां नहीं समझ में बात नहीं है तो जो भी छोड़ना हमें यह जगह छोड़नी है इस जगह में अच्छा है तो इसे या अद्धिस उपर काटका बोलेंगे अगर मील बंद हो जाएगा तो यह निच्चे का जो हिस्सा बचा हुआ है इसे जो है रस में दे देंगे उपर उपर का काट कर लेंगे तो अब की बार ऐसा हो रहा है कि मील जो है शूगर मील अगर हमारे पास में 226 वराइटी हुई होती है डबलू पिशप्ता जैसे हम मिला कर बोती भी रह पकड़े वाली वराइटी है तो अब उसके रिजल्ट लेटी आएंगे तो क्या कर सकते हैं नहीं तो हमारे तो खेत गेमों के हमें सही पहले बूझ आते हैं तो दोस्तों छोल में लगते हैं अब मारते हैं हिम्मत बबलू भाई तो इधर छिलाई में लग गए है यह देख अच्छ अच्छ चीक है जैसे भी है देर आए दुरूस्त आई इन्हें सब कुड़केती चाहिए इनका जी कर रहा है किसान का गांड़ा रहा तो तो तम बोज के बोज ले जाओ बांद कर एक अपते में मारा सारा काम कंट्रोल हो जागा पर तम कहते रहो सबकू कोई दिक् भाइस लेकि बाद करते रहो और यूद्य की तैयारी करते रहो हां करेंगे करेंगे अपना आपनाक्य करेंगे तो बढ़े बुजओर को नुए किसी के हात्तों नि आ ओक रहें थे रातिदिन काम कर दे रहो जाश्युक्त हां काम पीगड़ रहा पहिया कैसे देख कर रहें यहां बंदे दोस्तों बंदे रहे हैं अपनी 22 22 के सैट में करके छेपूली दाब्दी हैं दो दो और दो गोले हाँ दबा दिया है चैपूलियों में दोई गोले बने क्योंकि मोटे जुने बादने पड़ते हैं कि क्या पत्ती का जुना तो चलता नहीं और ये देखें जी हां छोल चली रही है और ये देखें जी मोटा मोटा गन्ना है जी बहुत बढ़ी आप बयाली सिंची का ये मिंदर ने सैम फल में गन्ने छोड़े हैं तो मिंदर भाई इसी तरह सब्सक्राइब दोस्तों कीड़ा भी हां बहुत है लेकिन ओलों की वज़े से गोला ठूट गया देखो लेकिन फिर एक डेड़ फूट जो है उपपर गोला निकल गया अच्छा जी सेंब यह सब ऐसी हैं बहुत बढ़ा काफी मोटा गन्ना अब यह देखो जी बाबा के पास में भी है सेंपल तयार बहुत मोटे मोटे गन्ना दोस्तों जैसे एक महिना पहला चुलिया गन्ना हाँ देड़ दो फुट तो बढ़ जाता पत्ते समेत जो है एक मीटर गन्ना बढ़ जाता लेकिन कोई नहीं वह हमारा उस अध मोटाई में पूरा हो गया तो जी बढ़िय अधर बबलु भाई भी लग रहे हैं दोस्तों चल रहा है काम हवा है वैसे आज कोई दिक्कत नहीं है ट्रोली त्यार करके ही घर चलेंगे चल रहा है जी काम बहुत बढ़िया रगदो जी रगदो बाबा रगदो हमारे बाबा को बड़ा सोंक है ऐसे सेट छोलने का तो द दोस्तों करीब साथ पूली हमने कर दी है और करीब 11 पूली बबलु भाई ने पेल दी है बबलु भाई का हाथ थोड़ा था इंकमों में सीजल चलता है प्रोफेस्टनल छला है जी पर दोस्तों मेरी पूली जो है 11 के बराब बरी पावंगे आपको मैं जो है पूली आने के आल किसमा तकड़ी बांगता हूं चलो जी अराम राम सभी या दोस्तों हवा बहुत बढ़े चल रही है यह दो दो चार चार पूली करेंगे फिर आराम करेंगे खाएंगे पीएंगे करना बहुत अच्छा निखाल राजी घिमों का परमात्मा परवाला सब के मेहनत की फड़ते बढ़िया सबको मिलना चाहिए जी एक बढ़ ट्वैल बगू चलेंगे जी थोड़ा सब ट्वैलब और पपू ठीक भाई दोस्तों घर आ लिए हैं अब जो है हात पयर दोलेते हैं रहस उतारेंगे दोस्तों थोड़ी देर पसिंद नसुकाएंगे ममी जी नमस्ते पापजी नमस्ते तोसे यह तक कि वीडिया आपको अछी लगी होगी आपको फ्याजी उसमा प्लावरा अच्छा जा एंट दिया ममी अपर न कई कि टम्लग का बढ़िया दोस्तों खानावाना चल रहा हूं आप आजओ खाना खालो यह मखी मच्छरों के लिए बहुत अच्छा होता है नीम искadiyaa या जो प्याजी का दिया जो है सरसों का तेल डालके जड़ा दिते हैं तो दोस्तों करने चाहिए है पुराणे विचारों पर आप जितनी जल्दी लोट जाओगे उतना ही आसान होगा अन्यता जीवन कठीने बहुत जाद है दन्यवाद जुड़े रही है टिंग टॉंग पलकु जागी इस मचाया तो है नहीं टिंग टॉंग चूली बुली